इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GST on goods transport agency के बारे में और उसके इफेक्टिव चेंजेस के बारे में। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट कीजिए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए सबसे पहले वीडियो पाने के लिए। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर करें। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि goods transport agency है क्या। Goods transport agency transportation करता है वाया रोड और इशू करता है कंसाइनमेंट नोट, जिसको हम पॉपुलरली बिल्टी कहते हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि उसके पास क्या-क्या ऑप्शन अवेलेबल है अगर वो टैक्स देना चाहे या नहीं देना चाहे तो क्या ऑप्शन अवेलेबल है देखते हैं। तो सबसे पहले उसके पास फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में, फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म के का मतलब ये होता है कि सप्लायर जो है टैक्स कलेक्ट करता है वो गवर्नमेंट को देता है, मतलब G S, GTA जो है वो GST कलेक्ट करेगा और गवर्नमेंट को देगा। तो फॉरवर्ड चार्ज में उसके पास दो ऑप्शन है, या तो वो बारह परसेंट में जाए या तो वो फाइव परसेंट में जाए। ये फाइव परसेंट वाला ऑप्शन पहले अवेलेबल नहीं था, अब अवेलेबल है फाइव परसेंट वाला ऑप्शन। तो ये चेंज आया है अठारह जुलाई से। अब जीटीए को फॉरवर्ड चार्ज में फाइव परसेंट ऑप्शन भी अवेलेबल कराया गया है। अब बारह परसेंट के केस में उसे, उसे आईटीसी मिल जाएगा और फाइव परसेंट के केस में उसे आईटीसी नहीं मिलेगा। तो ये बात हो गई फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म की, जहां पर जीटीए कस्टमर से टैक्स कलेक्ट करके गवर्नमेंट को देगा। अब हम बात करते हैं नॉट ऑप्टिंग एफसीएम, मतलब वो ऑप्ट नहीं कर रहा है। एफसीएम का मतलब क्या है, अप, अपने जो टैक्स इनवॉइस में इनवॉइस में चार्ज नहीं कर रहा है फाइव परसेंट या ट्वेल्व परसेंट, तो उस केस में क्या होगा? उस केस में अगर वो सर्विसेज दे रहा है किसी भी स्पेसिफाइड पर्सन को, तब rcm एप्लीकेबल होगा, मतलब सामने वाले को टैक्स पे करना होगा। कितना रेट में? फाइव परसेंट में। मतलब सर्विस किसको दे रहा है पहले आपको ये देखना है। अगर वो स्पेसिफाइड पर्सन को सर्विस दे रहा है तो उस केस में rcm एप्लीकेबल है, मतलब जो स्पेसिफाइड पर्सन है उसको टैक्स पे करना होगा डायरेक्टली गवर्नमेंट को, और रेट क्या रहेगा? फाइव परसेंट रेट रहेगा। अगर वो किसी और को सर्विसेज दे रहा है, मतलब अदर देन स्पेसिफाइड पर्सन को अगर वो सर्विसेज दे रहा है, तो इस केस में एग्जेम्प्ट रहेगा, उस केस में किसी को भी टैक्स गवर्नमेंट को देने की जरूरत नहीं है। तो आपका एक क्वेश्चन आएगा कि मैम ये स्पेसिफाइड पर्सन कौन है? तो स्पेसिफाइड पर्सन का डेफिनेशन हम देखते हैं क्या है। अगर मैं स्पेसिफाइड पर्सन की बात करूं तो अगर कोई भी फैक्ट्री जो रजिस्टर्ड है किसमें, फैक्ट्रीज एक्ट में, तो वो स्पेसिफाइड पर्सन है, मतलब उसको अगर सर्विस मिल रहा है किससे, जीटीए से, तो उसको क्या करना होगा, GST खुद पे करना होगा। कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी, बॉडी कॉर्पोरेट मतलब कोई भी कंपनी, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन हो गया या कोई सोसाइटी हो गई, कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन जो GST में रजिस्टर्ड है और कोई भी पार्टनरशिप फर्म, तो ये सारे जो है स्पेसिफाइड पर्सन है। अगर ये जीटीए से सर्विस लेते हैं जो एफसीएम में नहीं है, मतलब जो टैक्स इनवॉइस में डिक्लेयर नहीं कर रहा है GST का रेट, तो उस केस में उसको डायरेक्टली पे करना है। किसको? जो स्पेसिफाइड पर्सन है उसको डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे करना है। तो ये सारे जन जो है स्पेसिफाइड पर्सन है, इनको छोड़ के जो भी जन है वो स्पेसिफाइड पर्सन नहीं है, उनको GST नहीं पे करना है rcm में। तो service provided to unregistered person other than above, including unregistered casual taxable person other than above is exempt. तो जितना भी ये सारे पर्सन को छोड़ के जो भी पर्सन को मिलेगा उस केस में क्या होगा, rcm एप्लीकेबल नहीं होगा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि क्या इन लोगों को सर्विस दिया जा रहा है और जो जीटीए है वो एफसीएम में नहीं है। अब आगे चलते हैं और देखते हैं। तो मैंने बता दिया आपको services provide to specified person और अदर्स के केस में एग्जेम्प्ट है। अब एग्जेम्प्ट सर्विसेज क्या है? सपोज कीजिए अगर जीटीए ऑर्गेनिक मैन्योर का ट्रांसपोर्टेशन करता है या एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का ट्रांसपोर्टेशन करता है या milk, salt, food grain including flour, pulses and rice, relief material for victim of natural और man made disaster, calamities, accident और मिसहैप, डिफेंस और मिलिट्री इक्विपमेंट, तो ये सारी चीज का अगर वो ट्रांसपोर्टेशन कर रहा है तो उस केस में एग्जेम्प्ट माना जाएगा। उस केस में ना फॉरवर्ड चार्ज एप्लीकेबल है ना रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल है, GST नहीं लगेगी अगर ये सारी चीजों का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है तो। अब क्या चेंजेस आया, आया है एग्जेम्प्ट सर्विस में, तो मैं आपको बता देती हूँ क्या चेंजेस आया है। पहले जो था ना, मैं आपको स्लाइड शो से बता रही हूँ। पहले ये single consignee does not exceed 750 और single carriage does not exceed 1500। अगर सिंगल कैरेज 1500 के ज्यादा का वैल्यू का नहीं होता था और अगर सिंगल कंसाइनी जो है वो 750 के वैल्यू से ज्यादा का नहीं होता था तब GST नहीं लगता था, वो एग्जेम्प्ट माना जाता था। लेकिन अब एग्जेम्प्ट नहीं माना गया, आप एक रुपए का भी फ्रेट का सर्विस लेते हो तो उस केस में टैक्सेबल है। वो डिपेंड करता है वो फॉरवर्ड चार्ज में हो या रिवर्स चार्ज में, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना है, पहले का जो एग्जेम्पशन था रिलेटेड टू 750 एंड 1500 अमाउंट, वो अब विड्रॉ कर लिया गया है, ठीक है। तो ये ध्यान में हम लोग को रखना है।
तो आगे चलते हैं हम। अब ये जो ऑप्शन है कि वो एफसीएम में जाएगा या rcm में जाएगा, एफसीएम में किस रेट में जाएगा, वो कब तक उसको लेना है। The option shall be ex-, exercised by making a declaration in Annexure 5 on or before 15 March of preceding financial year. ठीक है, preceding financial year में 15 मार्च से पहले उसको ये ऑप्शन ले लेना है। ठीक है, लेकिन अगर इन केस ऑफ 22-23 कब तक वो ले सकता है, इस साल के केस में, मतलब जो करंट ईयर है 2022-23, वो कब तक ले सकता है? ऑन और बिफोर 16 अगस्त 2022, मतलब 16 अगस्त से पहले वो ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकता है। और 23-24 की मैं अगर बात करूं तो 15 मार्च 2023 तक वो ऑप्शन ले सकता है कि वो कहाँ जाएगा, क्या ऑप्ट वो करना चाहता है। ओके गाइस, तो आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताएँ। होप समझ में आया होगा कि क्या-क्या चेंजेस आया है। सबसे पहले ये चेंजेस आया है कि 5% अब एफसीएम में मिल रहा है लेकिन आईटीसी नहीं मिल रहा है, ठीक है। और दूसरा चेंज इंपॉर्टेंट ये आया है कि अब तुम्हारा फ्रेट चार्जेस 1 रुपए का भी हो तो भी टैक्सेबल है, डिपेंड करता है सामने वाला कौन है, डिपेंड करता है आप एफसीएम में हो या नहीं हो। Thank you so much guys for your time. अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर करें।